यह देखिए श्री धाम अध्या में आप सभी लोग पहुंच चुके हैं अजुद्या धाम में माता सर्जु का दर्शन पॉर्णिमा का दिन है आज आप सभी उनों संत ही भर्मन कर रहे हैं श्री अध्या धाम में देखिए बहुत सुंदर ही भगवान की क्रिपा से हम लोगों का परम सोभाग्य है कि माता सर्जु की किनारे हैं आप सभी लोग भी जो ये लोग वीडियो देखेंगे सब लोग लाइक और सस्क्राइब करेंगे और सर्जु जी का दर्शन भी करते रहें और जैकारा भी लगाते रहें सर्जु जी का दर्शन बहुत बड़े भाग्य से होता है भाग्य उदेन बहुजनम समर्जितेन सत्संग मन्चलबते पुरसो जावई जब जन्म जन्म अंतर कल्प कल्प अंतर के फल पूर नुदय होते हैं भाग नुदय होते हैं तब ऐसा सुवह उसर प्राप्त होता है ये अध्या की किनारे किनारे आप सभी लोगों को वीडियो के माध्यम से दिखाया जा रहा हैं अभी आप सभी लोग जहां पर देख रहे थे राम घाट के नाम से विख्यात है आईए साथ ही साथ ऐसे ही वीडियो में साथ बने रहेंगे तो आपको नया घाट का भी दरसन करया जाएगा सारे भक्त लोग भगवान की पूजा में आस्था में लगे हुए हैं विश्वास में लगे हुए हैं कि हमारा भी कभी ने कभी कल्यान होगा हम लोगों को भी चाहिए कि हम लोग भी भगवान के नाम पर कुछ न कुछ करें अवस्थ ही देखिए माता सर्जू का पावन दरसन बहुत बड़े सोभागिस होता है यह दरसन्त लोग विराजमान है शात में हनुमान जी भी है यह नईया सब लगी हुई है भक्तों को सैर कराने के लिए भक्त लोग जो भी माता सर्जू के मद्ध में विराजमान हो करके दरसन करना चाहते हैं उन्हें इस नईया के माध्यम से सैर कराया जाता है आप सभी लोग भी जब कभी अहां अध्या पधारें अध्या पधार करके सर्जु जी का दर्सन कर सकते हैं यह नई बोर्ट प्रियम मोधी जी ने लॉंच किया है जो अब आप आकर के अध्या में पुना इसमें स्रायर कर सकते हैं क्रूज से आईए आगे में वीडियो में आप सभी लोग देखेंगे नया घाट तो आप सभी लोग वीडियो में बने रहें योहीं इसी तरह से और साथी में जय जय कार लगाते रहें जय माता सर्जु बलो सर्जु मैया की जय ये भारत सरकार द्वारा बनाया गया है जिसमें केंद्री उद्धोग जल विभाग नया घाट ये माता सर्जुगुजी का पुराना पुल है जिससे आप यात्रा करके गोंड़ा वहराई चाहत जा सकते हैं ये सुन्दर पीपल का बिच जहां पर प्रति दिन नित सर्जु महा आरती होती है भक्तों के द्वारा और बड़े-बड़े संत लोग भी उपस्तित होकर के भगवान माता सर्जु की आराधना प्राथना और निवेदन करते हैं इसी तरह से आगे आईए बस पहुँचने ही वाले हैं हम लोग नाघाट आप लोग देखी रहे होंगे भीड हो रही है दर्सन करते रहें माता सर्जु के ये पुराना पुल्भ भक्तों का असनान जारी है आप सभी लोग भी जैजैकार लगा करके ही असनान प्राप्त कर सकते हैं गोस्वामी तुल्सी राजी माराज कहते हैं कोट कल्प कासी बसे मथुरा कल्प निवास और एक निमिस सर्जु बसे तुले न तुल्सी दास करोन जनम तक कलब बास कीजिए करोन जनम तक कासी में निवास कीजिए कहीं भी रहिए लेकिन अगर एक भी सिकेंड आप अपना सर्जु मा की किनारे बिताते हैं यह बहुत स्थी सुन्दर बात है देखिए हम सभी लोग नया घार पर पहुँची चुके हैं यह सारे भक्त लोग भीड लगाये हुए हैं यहां पर भक्त लोग दर्शन कर रहे हैं यह जो आप आप ब्रिच देख रहे हैं पीपल का यह पीपल का ब्रिच नहीं अपित सनी भगवान का मंदिर हैं आज सनीवार का भी दिन है सनीवार मंदिर पर भक्त लोग भीड लगाये हुए हैं पुर्णिमा का दिन सनीवार और माता सर्जू का दर्शन जो भी लोग यह वीडियो देख रहे हैं लाइक सस्क्राइब जरूर करें और जो लोग यहां तक नहीं पहुँच सकते हैं वो लोग वीडियो सेर करके और लोगों को भी दर्शन करावें माता सर्जू का पावन दर्शन आप सभी लोग कर रहे हैं अगर एक पल के लिए भी हमारा मन माता सर्जू के दर्शन में लग जाता है तो हमारे जनम जनमांतर के जो पाप हैं उसाहजी में नस्ट हो जाता है आईए हम लोग भी असनान करेंगे असनान करके हनमान जी महराज का दर्शन करेंगे हो सकेगा तो अगले वीडियो में आपको हनमान जी का भी दर्शन कराया जाएगा आईए हम सभी लोग नया घाट पर पहुँच चुके हैं ये है नया घाट और ज़रा ध्यान से देखिए ये नित्य महासर्यु आरती होती है इस जगा पर आप लोग देख रहे होंगे बहुत ही सुन्दर धंग से इसको बनाया गया है जो की महांत ससीकांत दास जी महाराज की द्वारा निर्मित और आयोजीत योगी आदित नास जी भी आते हैं यहाँ पर और आकर के नित्य सर्यु आरती में समलित होते हैं और उनका सायोग भी रहता है नया घार्ट पर आप सभी लोग दर्शन कर रहे हैं बहुत ही सुन्दर ठीक है जै स्री राम जै स्री राम आईए हम सभी लोग भी जैकारा लगा करके अस्लान करते हैं बलो स्री सर्यु में या की जै